Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं संगीता, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा विद बेल आइकन, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं मिर्ची से एक चटपटी सी बनने वाली रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए हमें बड़ी वाली मिर्च चाहिए जो तीखी कम होती है, ऐसी ज़्यादा हरी वाली मिर्च नहीं चाहिए जो बहुत ज़्यादा तीखी होती है। तो 200 ग्राम यहाँ पे मिर्ची हमने ली है, धोकर सुखा लिया है अच्छी तरीके से पोंछकर। अब इनको हमें कट करना है, तो कट हम करेंगे आधे से एक इंच के टुकड़े में, ज़्यादा इन बड़ी बड़ी टुकड़े नहीं करना हमें। और अगर बीज नहीं चाहिए आपको इनके, वैसे भी इसमें बीज कम होते हैं, अगर बीज फिर भी नहीं चाहिए तो आप उनको हटा सकते हैं निकाल के। अब ये टुकड़े हम कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये है तो राजस्थानी की छोटी सी रेसिपी, लेकिन ये राजस्थानी थाली की जान होती है, इसके बिना थाली कंप्लीट नहीं मानी जाती है। तो ये कट गए हमारे सारी मिर्च। अब कुछ सूखे मसाले ले लेते हैं। धनिया जीरा का पाउडर है और हल्दी, ज़रा सी हल्दी लगेगी। ये सौंफ, एक चम्मच लगभग सौंफ है, वो दरदरी कुटी हुई है, मोटा मोटा सा। अब आइए इसमें डाल लेते हैं लाल मिर्च, क्योंकि ये मिर्च हमारी तीखी नहीं होती है इसलिए मिर्च थोड़ा सा हम डाल लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। दो चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर। अगर आपकी मिर्च को आप कम टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं तो अमचूर की जगह आप नींबू का रस भी ले सकते हैं। काला नमक डालेंगे, इन सबको मिक्स कर लीजिए। अब एक पैन या कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने पे जीरा डाल लेते हैं और राई, राई कोई सी भी आप लीजिए, काली या पीली कोई सी भी राई ले सकते हैं। कलौंजी, हल्की सी कलौंजी हमें लेना है यहाँ पे, थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे तो कड़वा हो जाएगा, कड़वापन आ जाएगा। हींग डालेंगे तो इन सभी मसालों का जो फ्लेवर, मिक्स फ्लेवर आएगा, बहुत ही बहुत ही यम्मी सा फ्लेवर होता है। जहाँ आप दो रोटियाँ खाएंगे वहाँ चार रोटियाँ खाएंगे इन मिर्चों के साथ। तो ये देखिए, चलाते हुए भूनते हुए हमें ये मिर्चियों के ऊपर एक हल्की सी वाइट कोटिंग आ गई है और फ्लेम हमारा लो ही रहेगा पूरे टाइम, क्योंकि मिर्चियों को हमें यहाँ पे पकाना नहीं है, गलाना नहीं है, क्रंची फ्लेवर रखना है बिल्कुल। तो ये जब हल्के से भुन जाए तो हम इसमें डाल लेंगे मसाले अपने और हल, न, हल्का सा नमक, क्योंकि हमने नमक ऑलरेडी पहले यूज़ कर लिया है। तो ये देखिए सारी चीज़ें सूखी हैं, तो इसको आप हफ्ते दस दिन तक के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर किसी भी मील में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे लो फ्लेम पे हल्का हल्का मिक्स करेंगे ताकि मसाले भी भुनते रहें और जो भुने हुए मसाले हैं वो मिर्चियों के अंदर भी समाते रहें। और ये हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट, इससे मिर्ची का जो ये रेसिपी है बहुत ही टेस्टी हो जाएगी। ये है बुरादा नारियल का, इसे आप ज़रूर डालिएगा, बहुत ही टेस्टी सी बन जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये चटपटी टेस्टी टैंगी सी जो रेसिपी है कैसी लग रही है आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए, बस एक मिनट ऐसे ही मिक्स करते हुए चलाते हुए हो गया है और ये कंप्लीट हो गई हमारी रेसिपी। क्योंकि हमें इसे पकाना नहीं होता है, क्रंची ही रखना होता है, ग्रीन कलर अब उसका जो है बरकरार रखना होता है। तो डिश आउट कर लेते हैं और आप इसे एंजॉय कर सकते हैं किसी भी मील के साथ। तो फ्रेंड्स, कैसी लग रही है ये छोटी सी रेसिपी आपको, आप हमें ज़रूर बताइएगा friends. Till then bye bye.